Hello friends, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम एनिमेशन COURSES के बारे में बात करेंगे। अगर आप अपना करियर बनाना चाहते हैं एनिमेशन में तो ये वीडियो आपके लिए, क्योंकि इसके अंदर जितने भी COURSES है, चाहे वो डिप्लोमा है चाहे वो बैचलर है, वो सारे COURSES मैं इस वीडियो में कवर करने वाली हूँ। तो इस वीडियो को एंड तक देखना मत भूलिएगा, ठीक है। आइए चलिए इस वीडियो को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले नंबर वन पर है हमारे लिस्ट पर डिप्लोमा इन एनिमेशन। तो आप क्या कर सकते हैं, अगर आपको एनिमेशन में अपना करियर बनाना है तो आप डिप्लोमा का कोर्स कर सकते हो जो वन ईयर का रहता है। लेट्स सपोज अगर आपने graduation कंप्लीट कर ली है या फिर आपने post graduation भी कर ली है, फिर भी आपको ये है कि मुझे एनिमेशन का कोर्स सीखना है अब, तो आप ये डिप्लोमा कोर्स कर सकते हो बड़े आराम से एक साल का। हाँ, ये सिक्स मंथ्स का भी होता है, ये आपके इंस्टीट्यूट पर भी डिपेंड करता है कि वो कितने साल का आपको या कितने मंथ का आपको ऑफ़र करते हैं, ठीक है। तो आप उनसे ये कंसल्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट लिस्ट पर है diploma in web designing course. अब जो एनिमेशन जो और जो वेब डिज़ाइनिंग कोर्स है वो ऑलमोस्ट सेम ही है, ठीक है। तो आप कोई भी कोर्स कर सकते हो, आप ये भी कर सकते हो एनिमेशन का, या आप वेब डिज़ाइनिंग कोर्स भी आप ऑप्ट कर सकते हो। ये भी आपका एक साल का ही कोर्स रहेगा। नेक्स्ट है बैचलर ऑफ डिज़ाइन में आप एनिमेशन को भी एज अ स्पेशलाइजेशन ऑप्ट कर सकते हो, जो आपका चार साल का रहेगा, ठीक है। इसके अंदर ये है कि डिप्लोमा करेंगे तो आपको थोड़ा सा यू नो व्हाट कम थोड़ा सिखाया जाएगा। अगर आप पूरे चार साल का कर रहे हो, बैचलर ऑफ डिज़ाइन कर रहे हो, तो ऑब्वियसली बात आपको दिख रहा है कि आपको थोड़ा सा मतलब ज़्यादा डिटेल में आपको सिखाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट फोर्थ नंबर पर आप क्या कर सकते हो, आप बैचलर ऑफ फाइन आर्ट्स जिसको हम बी एफ ए भी कहते हैं, उसके अंदर आप एनिमेशन एज अ स्पेशलाइजेशन आप रख सकते हो, वो भी आपका चार साल का कोर्स रहेगा। ये आप क्यों कर सकते हो, लेट्स सपोज कि आपको फाइन आर्ट्स करनी है, आपको उसमें अंदर उसके अंदर भी इंटरेस्ट है, पर आप चाहते हो कि आप थोड़ा सा एनिमेशन की तरफ भी चले जाओ, तो आप एनिमेशन की स्पेशलाइजेशन को भी चूज़ कर सकते हो। कुछ कॉलेजेस या यूनिवर्सिटी में क्या करते हैं, जो लास्ट के हमारे ईयर्स रह जाते हैं कोर्स के ड्यूरेशन के, तो फिर तब वो हमें स्पेशलाइजेशन ऑफर कर देते हैं, ठीक है। आगे हम फिफ्थ नंबर पर देखते हैं तो आप B S C animation film making भी कर सकते हो। बीएससी है तो ऑब्वियसली आपका तीन साल का रहेगा। ये आप कॉलेजेस में देख सकते हो कि आपको ये कोर्स अवेलेबल है या नहीं है, या इसके रिलेटेड क्या कौन कौन से कोर्स जो है अवेलेबल हैं, ठीक है। नेक्स्ट आप फिर बीएससी मल्टीमीडिया भी कर सकते हो, ठीक है। मल्टीमीडिया भी जो है वो एनिमेशन के साथ रिलेटेड है, वो भी काफ़ी अच्छा कोर्स है, आप उसको भी देख सकते हो। और ये आपका अगेन थ्री इयर्स का कोर्स रहेगा, ठीक है। फ्रेंड्स नेक्स्ट नंबर पर है आपका बीएससी एनिमेशन एंड मल्टीमीडिया। ये दोनों आपके सेम रहेंगे। देखिए, अगर आप चाहें तो बीएससी एनिमेशन अकेला कर सकते हो, अगर आप चाहो तो मल्टीमीडिया अलग कर सकते हो, नहीं तो फिर आप दोनों इकट्ठे कर सकते हो, ठीक है। ये भी आपका थ्री इयर्स का कोर्स रहेगा। देखिए, ये आपके इंस्टीट्यूट पर भी डिपेंड करता है कि वो किस मतलब कि उन्होंने अपने एनिमेशन का कोर्स किस नेम से सेव किया हुआ है, किस नेम से वो आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट एट्थ नंबर पर जो आपका हमारा लास्ट है, वो आप अकेला बीएससी एनिमेशन कर सकते हो, जो आपका थ्री इयर्स का कोर्स रहता है।
अब बहुत सारे बच्चे ये पूछते हैं कि जब हमें एनिमेशन, वेब डिज़ाइनिंग या हमें मल्टीमीडिया करना है तो हम डिप्लोमा करें या हम एक as a B S C degree course करें। तो इट्स रियली डिपेंड, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप डिप्लोमा भी करते हो तो उसके अंदर भी आपको बेनिफिशियल है। देखिए, डिप्लोमा उन लोगों के लिए बेनिफिशियल है जिन्होंने graduation कंप्लीट कर लिया, क्योंकि जिन्होंने graduation कर लिया वो दोबारा तो नहीं वो B.Sc का डिग्री कोर्स करेंगे, राइट। तो उनके लिए फिर डिप्लोमा जो एक साल का या सिक्स मंथ्स का, जितने मंथ्स का भी होता है, तो उनके लिए वो अच्छा होता है। लेकिन अगर आपने प्लस टू कंप्लीट की है तब आपके लिए ये B.Sc के COURSES अच्छे रहते हैं, ठीक है। इससे आपको बेनिफिशियल होता है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपकी प्रोफाइल के ऊपर डिपेंड करता है। So friends, this was all about animation course. अगर आपको कोई क्वेरी रहती है you can ask me in the comment section. बाकी जो डिग्री और जो डिप्लोमा COURSES है वो आप अपने अकॉर्डिंग चूज़ कीजिएगा, ठीक है। एंड अगर आपको किसी एनिमेशन के किसी पर्टिकुलर कोर्स में आपको फुल डिटेल वीडियो चाहिए, you can tell me in the comment section. And मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching my video.